bollywood एक्ट्रेस हुमा कुरैशी आजकल टीवी रिएलिटी शो इंडियाज बेस्ट ड्रामेबाज को जज कर रही हैं। शो में हुमा कुरैशी के अलावा एक्टर विवेक ओबराय और डायरेक्टर ओमंग कुमार भी जज की भूमिका में हैं। जीटीवी पर आने वाला यह प्रोग्राम दर्शकों का सबसे पसंदीदा शो बन गया है। जल्दी ही हुमा और शांतनु एक चैलेंज को पूरा करने के लिए स्टेज पर शादी करते हुए नजर आएंगे। अभी हाल ही में खबर थी कि शांतनु ने हुमा को कह दिया था कि आप फिल्म डायन में सुंदर और पूरी डायन लग रही थी। शांतनु के इस बात से हुमा नाराज होकर शो से बाहर चली गई थी। आपको बता दें कि इस शो को पॉपुलर बनाने में शांतनु हुमा की जोड़ी सबसे अहम भूमिका निभा रही है। आए दिन शो में शांतनु माहेश्वरी और हुमा कुरैशी के बीच मजेदार नोकझोंक इस शो में मनोरंजन का तड़का लगा रही है। इसी बीच शांतनु हुमा की जोड़ी ने एक बार फिर से धूम मचा दी है, जब हुमा और शांतनु एक चैलेंज को पूरा करने के लिए स्टेज पर शादी करते हुए नजर आएंगे। बता दें कि अपकमिंग एपिसोड्स में इंडियाज बेस्ट ड्रामेबाज और डीआईडी लिटिल मास्टर्स के पूर्व प्रतिभागी कार्तिकेय राज, कार्तिकेय मालवीय, जिया ठाकुर, तमन्ना दीपक, मासूम दिलीप और कई अन्य प्रतिभागी एक साथ नजर आएंगे। एपिसोड के दौरान मासूम ने शांतनु के साथ साथ मेंटर ओमंग कुमार और ड्रामेबाज इनायत और स्निग्धा के पेरेंट्स को एक योगासन करने का चैलेंज दे दिया। इस चैलेंज को शांतनु स्वीकार कर लेते हैं। वहीं उन्होंने हुमा से जानना चाहा कि यदि वे इसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं तो क्या हुमा उन्हें इसका इनाम देंगी। हुमा ने सबके सामने यह ऐलान कर दिया है कि अगर शांतनु उन्हें इम्प्रेस करते हैं तो वो उनके साथ कॉफी डेट पर जाएंगी। इसके बाद न सिर्फ शांतनु ने ये चुनौती जीती बल्कि हुमा के साथ डेट पर गए। इस मौके का पूरा फायदा उठाते हुए शांतनु ने उमंग और विवेक की सलाह पर उसी वक्त एक कदम और आगे बढ़ाया और हुमा के गले में वरमाला डाल दी। शो में ये सीन लोगों को काफी पसंद आ रहा है। इस शो से रिलेटेड फोटोज सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है।